Hello everyone, नमस्ते, वेलकम और welcome back to my channel Ashu the positive pitch. This is Ashu. I hope everyone is doing good. So आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ अगेन एक best out of waste DIY idea, एक इजी पेंटिंग जो कि अगर आपको पेंटिंग नहीं भी आती है तो आप इजीली बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए और आपको मेरी वीडियो के आइडियाज़ अच्छे लगते हैं तो kindly support me to subscribe my channel और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए सो that कि आपको आने वाली जो वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन इंस्टेंटली मिल जाए। So let's get into the video. इसके लिए मैंने कार्डबोर्ड शीट ली है और इसमें से दो स्क्वायर शेप के मैंने पीसेस कट कर लिए हैं और इसकी साइड्स को जो रफ़ साइड है उसको कवर करने के लिए मैंने मास्किंग टेप का इस्तेमाल किया है सो that कि इसकी जो चारों रफ़ साइड्स हैं वो सील हो जाएं। इसके बाद मैंने दोनों शीट पे ब्लैक कलर से पेंट कर दिया है। तो सबसे पहले मैंने सेम साइज़ के कार्डबोर्ड्स लिए थे दोनों, बट बाद में मैंने एक स्क्वायर में से चार और स्क्वायर कट कर लिए और पहले की तरह मैंने मास्किंग टेप से इसकी साइड को कवर करके ब्लैक कलर अप्लाई कर दिया। तो कुछ चीज़ें अगर मैं आपको नहीं समझा पाती हूँ तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैं किस टाइप से ये प्रोसेस को कंप्लीट कर रही हूँ। तो इसकी जो साइड एजेस हैं उनको सील करने के बाद में मैंने अगेन ब्लैक कलर से पेंट कर दिया है। उसके बाद मैंने एक पेस्ट बनाया है, थिक पेस्ट बनाया है वॉल पुट्टी, वाटर और फेविकोल से, जिसके उसके बाद अब हम अपनी जो भी हमारा ड्राइंग है उसको कंप्लीट करेंगे। और हाँ, आज पेंट, ये कोई पेंटिंग नहीं है, हम स्टेंसिल की हेल्प से और ये वॉल पुट्टी का जो पेस्ट बनाया है इसके साथ में हम इसके इम्प्रेशंस जो हमारा बेस है उसके ऊपर ले लेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मुझे जो भी डिज़ाइन चाहिए था मैंने उसको इस जो बेस है उसके ऊपर रख के और मास्किंग टेप की हेल्प से सील कर दिया है सो that कि जो जो स्टेंसिल है ये मूव ना करे, अदरवाइज़ जो हमारा जो इम्प्रेशन आएगा वो ख़राब हो जाएगा। इसके बाद में किसी भी फ्लैट नाइफ़ अदरवाइज़ जो स्कल्पचर टूल्स आते हैं उनकी हेल्प से जो पेस्ट है इसको पूरे डिज़ाइन के ऊपर कवर कर देना। जो जो डिज़ाइन हमें इसमें चाहिए वो उस डिज़ाइन के ऊपर कवर कर देना है। आप देख पा रहे हैं कि मैं किस टाइप से कर रही हूँ। इस प्रोसेस में एक बात का ध्यान रखना है कि जब हम ये इम्प्रेशन ले रहे हैं तो जो हमारा स्टेंसिल है वो बिल्कुल भी मूव नहीं करना चाहिए, अदरवाइज़ जो डिज़ाइन है वो पूरा ख़राब हो जाएगा।
और ये प्रोसेस हो जाने के बाद में धीरे से हमें मास्किंग मास्किंग टेप को स्लोली स्लोली हटाना है और उसके बाद में जो स्टेंसिल है उसको हटा देना है। और उसके बाद में देखिए डिज़ाइन कितना प्यारा लग रहा है। और अगर हम इसी डिज़ाइन को हाथ से बनाएंगे, हाथ से ड्रॉ करेंगे तो एक तो थ्री डी इफ़ेक्ट नहीं आएगा, ऊपर से जो टाइम है वो भी बहुत लगेगा और जो बिगनर्स हैं वो तो इसको बना भी नहीं पाएंगे। मीन्स जो मेरे जैसे है उनको करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होगी। तो उसके बाद में मैंने इसके ऊपर गोल्डन कलर से पेंट किया है। तो पेंट करने के लिए सबसे पहले मैंने एक स्पॉन्ज लिया था, बट स्पंज के जो से आ, सही पेंटिंग नहीं हो पा रही थी, सही इंप्रेशंस नहीं आ रहे थे। उसके बाद में मैंने एक छोटा ब्रश लिया और उसकी हेल्प से जो भी ये उभरा हुआ डिज़ाइन था तो इसमें सभी पे पेंट ब्रश से पेंट कर दिया है। और ये चीज़ भी मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई की है, तो इस पे पेंटिंग करना भी बहुत इजी है। जो भी उभरा हुआ डिज़ाइन है, जो भी थ्री डी इफ़ेक्ट वाला है, बस उसके ऊपर ऊपर आप पेंट करते जाओ। इसमें कोई लाइनिंग का ध्यान नहीं करना है कि आउटलाइन कहाँ जा रही है, क्या है। और मुझसे तो इसके बाद भी थोड़ा थोड़ा कहीं पे बाहर लग गया था, तो फिर मैंने तो वापस से इसको फिनिशिंग देने के लिए ब्लैक कलर से, जहाँ पे गोल्डन हो गया था वहाँ पे ब्लैक कलर से वापस से फिनिशिंग दे दी थी। तो मुझे तो ये बनाने में, DIY बनाने में बहुत मज़ा आया, क्योंकि मुझे इसमें तो ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना पड़ा, बस रफ़ एंड टफ चीज़ें कर ली और जो मेरा थ्री डी wall decor जो आइटम था वो मेरा रेडी हो गया। तो जैसे मैंने ये वॉल हैंगिंग बनाया है, आप इसको किसी और शीट पे, किसी ग्लास पे, बॉटल के ऊपर या किसी प्लांटर के ऊपर, अदरवाइज़ जो अपनी दीवार होती है, दीवार में भी लगा के आप इसको पेंट कर सकते हैं। ये प्रोसेस बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही मतलब कन्वीनियंट है, तो इसको आप ज़रूर से ट्राई करें।
तो पूरे वर्क में गोल्डन पेंट अप्लाई करने के बाद ये कम्प्लीटली रेडी हो गया है। इसके अलावा जहाँ कहीं पे थोड़ा गोल्डन ज़्यादा हो गया था, फिर ब्लैक कलर छूट गया था, तो वहाँ पे मैंने इसको फिनिशिंग दे दी है और अब ये कम्प्लीटली रेडी हो गया है। इसके बाद में मैंने इसको और थोड़ा स्टडी बनाने के लिए पूरे जो भी पीसेस हैं उन सब पे मैंने वार्निश अप्लाई कर दिया है, सो that ये थोड़े से स्टडी हो जाएं और इसमें थोड़ी सी शाइनिंग और आ जाए। तो अब आप इसको जिस तरीके से आप चाहें उस तरीके से अरेंज करके वॉल पे स्टिक कर सकते हैं। अब मैंने बहुत सारे तरीके भी बताए हैं कि आपको किस तरीके से वॉल पे स्टिक करना है। आप जिस तरह से इसको स्टिक करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। सो, थोड़ी सी क्रिएटिविटी और थोड़े से वेस्ट चीज़ों से हम अपने घर के लुक को इन्हेंस कर सकते हैं। It's mean कि घर को सजाने के लिए हमें बहुत सारे पैसे ही नहीं चाहिए।
जिससे शॉपिंग करके हम अपने घर को डेकोरेट करने के लिए चीज़ें खरीदें। तो मैं अपने चैनल पे इसी तरह के बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट जो चीज़ें हैं वो क्रिएट करती हूँ। अगर आपको मेरे आइडियाज़ पसंद आते हैं या आप इस तरीके की चीज़ें देखना और रिक्रिएट करना पसंद करते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।
तो अगर आपकी कोई क्वेरी है या आप मुझे कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं बिल्कुल कोशिश करूँगी आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर करने। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो थैंक यू सो मच. और अगर अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ जाके अभी सब सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड फैमिली के साथ में शेयर कीजिए। So that's all for today's video. Thank you so much for watching. Love you all. Bye bye, take care.